तो जितने भी हमारे क्रिएटर youtube पे काम करते हैं काफ़ी ज़्यादा परेशान हैं क्योंकि उनके चैनल टर्मिनेट हो रहे हैं बिना किसी रीज़न के। एंड जैसे ही उनके पास मेल आता है और अपना चैनल देखते हैं तो ऐसा ही कुछ दिखता है कि आपका चैनल जो है टर्मिनेट हो चुका है क्योंकि आपने कम्युनिटी गाइडलाइन को ब्रेक किया है। इसके रिगार्डिंग में पहले मैंने वीडियो एक अपलोड किया था एंड काफ़ी ज़्यादा कमेंट्स आए, काफ़ी मेरे पास पर्सनली मैसेज आए कि हमारे चैनल जो है टर्मिनेट हो रहे हैं एंड हमें पता नहीं चल रहा कि कैसे उनको रिकवर किया जाए एंड क्या ऐसा करें हम कि हमारा चैनल जो है टर्मिनेट ना हो। तो ए टू जेड पूरा डिटेल में बताऊंगा इस वीडियो में। वीडियो आपको लास्ट तक जरूर देखना है, कोई भी स्टेप आपको मिस नहीं करना है ताकि आपका चैनल फ्यूचर में रिमूव ना हो। तो देखिए आपके पास दो तरीके से मेल आ सकता है। जैसे देख सकते हैं हमारे पास एक मेल आया है कि आपने कम्युनिटी गाइडलाइन ब्रेक किया है, इसकी वजह से आपका चैनल टर्मिनेट हो गया है। अगर आपके पास ये मेल नहीं आता तो आपके पास स्पैम का मेल आएगा जिसमें लिखा होगा कि आपने स्पैम किया है एंड डिसेप्टिव प्रैक्टिस की वजह से या फिर आपने इस पॉलिसी को ब्रेक किया है उसकी वजह से आपका चैनल टर्मिनेट हो चुका है। तो ये दो मेले मैक्सिमम आपको स्पैम का मिलेगा, कम्युनिटी गाइडलाइन का कम मिलता है। स्पैम का जो मेल है वो आपको ज़्यादातर दिखेगा एंड इन दोनों की वजह से आपका चैनल जो है वो रिमूव हो जाता है। एंड आप बार बार अपील भी करते हैं लेकिन जो youtube है उसका सेम रिप्लाई आता है कि हम आपका चैनल रिकवर नहीं कर सकते। तो क्या क्या ऐसे तरीके हैं जिनकी वजह से आप जो अपने चैनल को रिकवर कर सकते हैं, तो वीडियो लास्ट तक जरूर देखना। तो देखिए सबसे पहले आपको क्या करना है, यहाँ पे देखिए, यहाँ पे देखिएगा आपको कम्युनिटी गाइडलाइन, जस्ट आपको यहाँ पे क्लिक करना है एंड इसे क्लिक करते देखिए यहाँ पे आपको देखेगा कम्युनिटी गाइडलाइन के यहाँ पे कुछ जो पॉलिसीज़ दी गई हैं, आपको यहाँ पे हर एक पॉलिसी को रीड करना है। देख सकते हैं काफ़ी ज़्यादा पॉलिसी यहाँ पे दी गई है, लेकिन जो हमारी मेन पॉलिसी है वो है spam deceptive practice and scam policy. तो मैक्सिमम जो टर्मिनेट होते हैं वो इस पॉलिसी की वजह से होते हैं। तो इसी पॉलिसी को हम थोड़ा ब्रीफली डिस्कस करते हैं कि कैसे इस पॉलिसी के अकॉर्डिंग काम करें कि जिससे हमारा चैनल जो है टर्मिनेट ना हो। तो देखिए यहाँ पे अगर हम नीचे करें इसको स्क्रॉल तो यहाँ पे देख सकते हैं काफ़ी ज़्यादा जो स्टेप बताए गए हैं। अगर आप इन स्टेप को फॉलो करते हैं तो आपका जो अकाउंट है वो कभी भी रिमूव नहीं होगा। तो देखिए सबसे पहला ऑप्शन है वो है वीडियो स्पैम। आपको अपने चैनल पे कोई भी वीडियो स्पैमिंग नहीं करनी है। सपोज that आप कोई वीडियो अपलोड कर रहे हैं जिसमें कि आप अपने व्यूअर्स को प्रॉमिस कर रहे हो कि हम आपको यहाँ पे व्यूज़ दिलाएंगे या फिर आपको ट्रैफिक दिलाएंगे या फिर आपको हम प्रॉमिस करते हैं कि आपको हम जो है वो पैसा कमा के सिखाएंगे वो भी फास्ट तरीके से, तो ये भी स्पैम पॉलिसी के अंडर आएगा। Then अगर आप अपनी ऑडियंस को रीडायरेक्ट कर रहे हैं किसी अनदर साइट पे, यहाँ पे कोई हार्मफुल सॉफ्टवेयर हैं, then यहाँ पे भी आपका जो वीडियो है वो स्पैम पॉलिसी के अंडर आएगा। उसके बाद देखिए मिसलीडिंग मेटा डाटा और थंबनेल, जिसका आपको पता है कि आपको अपना title, thumbnail and description according to आपके वीडियो के करना है, जो कि आपके वीडियो में ऐसा ना हो कि आपने कोई टाइटल ऐसा डाल दिया या फिर थंबनेल ऐसा डाल दिया कि ओनली आपके व्यूअर्स को अट्रैक्ट करने के लिए, एंड जैसे ही वो ओपन करे आपका वीडियो तो वीडियो में कुछ और हो, तो ये भी स्पैम पॉलिसी के अंडर आएगा। उसके बाद देखिए अगला ऑप्शन है स्कैम। अगर आप वीडियो में कोई भी कुछ ऑफर कर रहे हैं या फिर कोई गिफ्ट वगैरह आप प्रमोट कर रहे हैं या फिर किसी पिरामिड स्कीम को यानी कि आप किसी चैन मार्केटिंग को प्रमोट कर रहे हैं तो ये भी एक स्कैम पॉलिसी के अंडर आएगा, इससे भी आपका चैनल टर्मिनेट हो सकता है। उसके बाद देखिए इंसेंटिवेशन स्पैम, अगर आप किसी को अपना जो एंगेजमेंट है वो सेल कर रहे हैं, ठीक है, व्यूज़ सेल कर रहे हैं, लाइक सेल कर रहे हैं या फिर कमेंट सेल कर रहे हैं या फिर कुछ भी आप सब्सक्राइबर सेल कर रहे हैं अपनी वीडियोज़ में, तो ये भी स्पैम पॉलिसी के अंडर आएगा एंड आपका चैनल टर्मिनेट हो सकता है। उसके बाद आता है हमारा कमेंट स्पैम। सपोज that आपने कोई वीडियो अपलोड किया एंड कमेंट्स में आपने कोई ऐसा लिंक डाल दिया जहाँ पे आप कोई फॉर्म सबमिट कर रहे हो एंड अपने व्यूअर्स से कोई इन्फॉर्मेशन गैदर कर रहे हो, तो ये भी आपके कंटेंट को वायलेट करेगा एंड आपका चैनल यहाँ पे टर्मिनेट हो सकता है। उसके बाद है रिपीटेड कमेंट्स। अगर आपके कमेंट्स जो है वो रेगुलर रिपीट रिपीट पे चल रहे हैं तो यहाँ पे भी आपका कंटेंट जो है वो रिमूव हो सकता है। उसके बाद थर्ड पार्टी कंटेंट, अगर आप लाइव स्ट्रीमिंग कर रहे हैं किसी थर्ड पार्टी का तो वहाँ पे भी आपका चैनल जो है वो टर्मिनेट हो सकता है एंड आपका कंटेंट रिमूव हो सकता है। ठीक है, दोनों में एक ऑप्शन होगा, या तो कंटेंट रिमूव होगा या फिर आपका चैनल टर्मिनेट होगा। तो ये तो थे सारे स्पैम पॉलिसी के स्टेप्स। अगर आप इन सारे स्टेप्स को फॉलो करते हैं then उसके बाद भी अगर आपका चैनल टर्मिनेट हो जाता है तो मैं आपको बताता हूँ लाइव कैसे अपने चैनल को यहाँ से रिकवर करना है। तो देखिए जैसे हमारे पास मेल आया था जो कि ज़्यादातर आपको देखने के लिए मिलेगा, ठीक है, spam deceptive practice and scam policy. तो यहाँ पे आपको करना क्या है, देखिए नीचे आपको यूआरएल दिया रहेगा, देख सकते हैं, यहाँ से ऐसे क्लिक करना है आपको, ठीक है। यहाँ पे आप डायरेक्टली इसको कॉपी कर सकते हैं, ठीक है। बहुत सारे क्रिएटर्स को क्या है यहाँ पे लिंक कॉपी करना नहीं आता, तो सिंपली आपको क्या करना है यहाँ से कॉपी करना है लिंक। Then यहाँ पे देखिए आपको अपील फॉर्म दिखेगा, यहाँ पे क्लिक here करना है एंड यहाँ पे आपके पास ऑप्शन ओपन हो जाएगा एंड यहाँ पे आपको बेसिक डिटेल फिल करनी है, आपका नाम, then आपका ईमेल आईडी, then उसके बाद आपने ईमेल आईडी कन्फर्म करना है एंड then उसके बाद देखिए यहाँ पे यूआरएल डालना है जो कि आपका channel suspend हुआ है, ठीक है। एंड यहाँ पे क्या करना है आपको पूरा ब्रीफ में बताना है कि आपका चैनल जो है वो किसी भी पॉलिसी को वायलेट नहीं करता है एंड हमारा जो कंटेंट है बिल्कुल ओरिजिनल कंटेंट है एंड पूरा डिटेल में यहाँ पे बताएंगे। Then उसके बाद आपको क्या करना है, सबमिट बटन पे क्लिक करना है। youtube के पास आपका मेल जाएगा, then वो आपके चैनल को रिव्यू करेंगे। Then उसके बाद अगर आपका चैनल किसी भी पॉलिसी को ब्रेक नहीं करता है तो आपको मेल आ जाएगा कि आपका चैनल जो है वो यहाँ पे रिकवर हो जाए। तो यहाँ पे मैं अभी आपको एक लाइव प्रूफ दिखाता हूँ। यहाँ पे आ, मैंने एक, एक चैनल को रिकवर किया है, जस्ट अभी देख सकते हैं आठ बज के पचास मिनट पे आ, मेल आया था इनका अभी जस्ट थोड़ी देर पहले। After taking another look we can confirm that your channel does not violate our community guideline and ये चैनल जो है वो फुली रिकवर हो चुका है। एंड जो यहाँ पे आपको डिस्क्रिप्शन डालनी है वो मैं लिंक अपने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहाँ से इजीली कॉपी करके यहाँ पे पेस्ट करिए एंड सबमिट करिए, आपका चैनल जो है इजीली रिकवर हो जाएगा। अगर फिर भी नहीं होता है रिकवर तो आपको अबाउट सेक्शन में मेरा कॉन्टैक्ट दिख जाएगा, आप इजीली कॉन्टैक्ट करिए या फिर इंस्टाग्राम पे कॉन्टैक्ट करिए, तो मैं डिस्क्रिप्शन प्रोवाइड करा दूंगा। अगर कोई आपको पर्सनल हेल्प चाहिए तो वो भी मैं वहाँ पे प्रोवाइड करा दूंगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टेक केयर, बाय बाय।